दोस्तों, आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं world geography. World geography का आज का हम लोगों का क्लास नंबर 22 होगा। जो लोग इसके पहले का क्लास नहीं देखे हैं वो लोग हमारे IQStudy channel के सर्च बार में जाकर प्लेलिस्ट में उनको सीरियल वाइज सभी क्लास अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्लास नंबर 22 में विश्व में प्रमुख फसल एवं उत्पादक देश। दोस्तों, ये सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न होगा क्योंकि यहाँ से सभी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो आज के worldgeography में हम लोगों का क्लास नंबर 22 है और क्लास नंबर 22 में विश्व में प्रमुख फसल एवं उत्पादक राज्य का क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो कि सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। तो आइए अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्लास नंबर 22। दोस्तों, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, चावल उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों, चावल उत्पादन में प्रमुख देश चीन है और सेकंड नंबर पर भारत है। अगला है, ऊन उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, ऊन उत्पादक में प्रमुख देश यानी कि पहला स्थान चीन का है और दूसरा स्थान ऑस्ट्रेलिया का है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गेहूं उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, गेहूं उत्पादन में फर्स्ट नंबर पर चीन है और सेकंड नंबर पर अपना देश भारत है। अगला है, चीनी उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, चीनी उत्पादन में फर्स्ट स्थान पर है ब्राजील और सेकंड स्थान पर है भारत। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, मक्का उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, मक्का उत्पादन में फर्स्ट स्थान अमेरिका का है और सेकंड स्थान चीन का है। अगला है, दूध उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों, दूध उत्पादन में प्रमुख देश भारत है और सेकंड नंबर पर है संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला है, तिलहन उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, तिलहन उत्पादन में प्रमुख देश ब्राजील है और सेकंड नंबर पर है चीन। अगला है, काफ़ी उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, काफ़ी उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर है ब्राजील और सेकंड नंबर पर है कोलंबिया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, मूंगफली उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों, मूंगफली उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर चीन है और सेकंड नंबर पर भारत है। अगला है, तंबाकू उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो पहले स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर भारत है और तीसरे स्थान पर ब्राजील है। अगला है, कपास उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों, कपास उत्पादन में फर्स्ट स्थान है चीन का और सेकंड स्थान है भारत का।
अगला है, जौ उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों जौ उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर रूस है और सेकंड नंबर पर कनाडा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सोयाबीन उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों सोयाबीन उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका है और सेकंड नंबर पर चाइना है। अगला है, चाय उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो चाय उत्पादन में प्रमुख देश में फर्स्ट नंबर पर चीन है और सेकंड नंबर पर भारत है। अगला है, कहवा उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों काफ़ी को ही कहवा कहा जाता है। तो दोस्तों काफ़ी उत्पादन में फर्स्ट नंबर पर काफ़ी उत्पादन में फर्स्ट नंबर पर ब्राजील है और सेकंड नंबर पर वियतनाम है। अगला है, रबर उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो रबर उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर थाईलैंड है और सेकंड नंबर पर इंडोनेशिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, गन्ना उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो गन्ना उत्पादन में पहला स्थान ब्राजील का है और सेकंड स्थान भारत का है। अगला है, नारियल उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों नारियल उत्पादन में पहला स्थान इंडोनेशिया का है और दूसरा स्थान फिलीपींस का है। अगला है, केला उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों केला उत्पादन में पहला स्थान भारत का है और दूसरा स्थान इक्वेडोर का है। अगला है, फल तथा सब्जी उत्पादन में फर्स्ट स्थान कौन है? तो दोस्तों फल और सब्जी की बात की जाए तो पहला नंबर पर ब्राजील है और दूसरे नंबर पर भारत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, नारंगी के जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों नारंगी का जनक संयुक्त राज्य अमेरिका को माना जाता है। अगला है, लौंग का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों लौंग का जनक फर्स्ट नंबर पर तंजानिया है और सेकंड नंबर पर भारत है। अगला है, पशु का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा पशु भारत में पाए जाते हैं और दूसरा स्थान है ब्राजील देश का। अगला है, भेड़ के जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों भेड़ का जनक ऑस्ट्रेलिया को माना जाता है। सबसे ज़्यादा भेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं और दूसरे नंबर है भेड़ के लिए चीन। चीन में सबसे ज़्यादा भेड़ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है?
अगला क्वेश्चन है, बकरी का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जो बकरी पाई जाती है वो चीन में पाई जाती है और दूसरा स्थान है भारत का। अगला क्वेश्चन है, जूट का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों जूट सबसे अधिक उत्पादन भारत में होता है और सेकेंड नंबर पर है बांग्लादेश। अगला है, चीनी का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा चीनी जो होता है वो ब्राजील में होता है और दूसरा स्थान है भारत का। अगला क्वेश्चन है, लोहा उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों लोहा उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर चीन है और सेकंड नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है। अगला है, तांबा उत्पादन में प्रमुख देश है। तो तांबा उत्पादन में पहला स्थान चिली का है और दूसरा स्थान चीन का है। अगला क्वेश्चन है, मैंगनीज उत्पादन में प्रमुख देश है। तो मैंगनीज उत्पादन में पहला स्थान चीन का है और दूसरा स्थान दक्षिण अफ्रीका का है। अगला क्वेश्चन है, बॉक्साइट उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों बॉक्साइट उत्पादन में प्रमुख देश पहला नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है और दूसरा नंबर पर चीन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, जस्ता उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों जस्ता उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर चीन है और सेकंड नंबर पर पेरू है। अगला है, टीन उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों टीन उत्पादन में पहला स्थान चीन का है और दूसरा स्थान इंडोनेशिया का है। अगला है, सोना उत्पादन में प्रमुख देश है। तो सोना उत्पादन में पहला स्थान चीन का है और सेकंड स्थान ऑस्ट्रेलिया का है। अगला है, चांदी उत्पादन में प्रमुख देश है। दोस्तों चांदी उत्पादन में पहला स्थान मैक्सिको का है और दूसरा स्थान चीन का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, हीरा उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों हीरा उत्पादन में पहला स्थान रूस का है और दूसरा स्थान ऑस्ट्रेलिया का है। अगला है, पारा उत्पादन में प्रमुख देश कौन कौन से हैं? तो दोस्तों पारा उत्पादन में पहला स्थान चीन का है और दूसरा स्थान स्पेन का है। अगला क्वेश्चन है, अभ्रक उत्पादन में प्रमुख देश है। तो अभ्रक उत्पादन में पहला स्थान चीन का है और दूसरा स्थान अमेरिका का है। अगला है, यूरेनियम उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों यूरेनियम उत्पादन में पहला स्थान कजाकिस्तान का है और दूसरा स्थान कनाडा का है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है?
अगला क्वेश्चन है, थोरियम उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों थोरियम उत्पादन में प्रमुख देश फर्स्ट नंबर पर ब्राजील है और सेकंड नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है। अगला है, टंगस्टन उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों टंगस्टन उत्पादन में पहला देश चीन है और दूसरा देश रूस है। अगला क्वेश्चन है, प्लेटिनम उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों प्लेटिनम उत्पादन में पहला स्थान दक्षिण अफ्रीका का है और दूसरा स्थान रूस का है। अगला क्वेश्चन है, क्रोमियम उत्पादन में प्रमुख देश कौन है? तो दोस्तों क्रोमियम उत्पादन में पहला स्थान दक्षिण अफ्रीका का है और दूसरा स्थान जिम्बाब्वे देश का है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, सीसा उत्पादन में प्रमुख देश है। तो दोस्तों।